Dialysis रोगियों के लिए आहार कुल कैलोरी का 30 से 35 किलो कैलोरी प्रतिदिन में होना चाहिए। 60 परसेंट कार्बोहाइड्रेट और 25 परसेंट प्रोटीन, 15 परसेंट वसा होता है। कुल तरल लिक्विड पदार्थ होता है जो 800 से 1000 मिली दिन में होना चाहिए। भोजन, चाय, जूस सहित नमक तीन ग्राम दिन से कम कम होना चाहिए। potassium 60 एम एम क्यू डे के कम से कम potassium मात्रा होना चाहिए। आगे बात करते हैं कि इसमें आप क्या खा सकते हैं। मांसाहारी लोग जो होते हैं वो अंडे दो से चार अंडे दिन में खा सकते हैं, मछली खा सकते हैं, मुर्गा खा सकते हैं। शाकाहारी लोग पनीर, दलिया, खिचड़ी, चावल, सोयाबीन की बड़ी सभी दालें, सेम मटर कम मात्रा, राजमा, काली आँख वाली हरी मटर, फूले छोले हो सकते। सब्जियों में आप गोभी, गाजर, गो, फूल गोभी, ककड़ी, गिलकी, लहसुन, प्याज, मूली, करेला, फ्रेंच बीन्स, लौकी, हरी मटर, शिमला मिर्च, सभी हरी सब्जियां कम मा, कम मात्रा में पकने से पहले उसे उबाल कर पानी निकाल देना चाहिए, इसके बाद खाना चाहिए। दूध के उत्पादन में दूध, दही, मीठा पनीर अगर फास्फोरस बढ़ा तो खाएं। फल सेब, अमरूद, चेरी, जामुन, अंगूर, अनानास, मीठा नींबू, पपीता कोई भी दिन में सौ ग्राम खाना चाहिए। मिठाइयों में खा सकते हैं सौ ग्राम मिठाइयाँ, जो डायबिटीज़ है वो परहेज करें। मेवे में ड्राई फ्रूट्स होते हैं, कभी कभी बहुत कम मात्रा में खा सकते हैं। मखाने, किशमिश, काजू, बादाम, नमक हाई ब्लड प्रेशर के बहुत कम मरीज खाएं इसको। आप क्या नहीं खा सकते हैं उसके बारे में बताएं। काला सेंधा, टाटा लाइट नमक, लोना नमक, कॉफ़ी, कोल्ड ड्रिंक्स आदि में potassium सॉल्ट होता है, उससे बचें। बेकिंग सोडा और उससे निर्मित खाने की चीज़ें, अचार, बिस्कुट बहुत कम मात्रा में खाएं। नमकीन, आलू युक्त कम मात्रा में खाएं। Chips, junk food, pizza, burger, Maggi से बचें। आलू, पालक, टमाटर, भिंडी, बैगन, अन्य भाजियाँ, सभी खट्टे फल और उनका जूस, आम, केले, तरबूज, कीवी, चीकू, नारियल पानी से बचें। Dialysis पेशेंट और एक्यूट पेशेंट दोनों के लिए यह डाइट चार्ट है। यह नेफ्रोलॉजिस्ट द्वारा बताया गया डाइट चार्ट, इस पर खाने में विशेष ध्यान रखें। वीडियो पसंद आई तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें। कमेंट करें कैसी वीडियो लगी है।